प्रकरती के कई रहसे आज भी अंसुल्य हैं विज्ञानिकों ने कुछ रहसों से तो पर्दा हटा लिया है लेकिन दुनिया की कुछ रहसे जनक चीजें आज भी मौझूद हैं जिन से पर्दा नहीं हटाया जा सका है आएए जानते हैं अपनी से वीडियो में कुछ ऐसी पहल के बारे में जो आज भी सभी के लिए रहसे बनी हुई है नंबर वन दा डांसिंग प्लेग ओफ 1518 इसके बारे में पढ़कर ऐसा लगता है जैसे यह कोई कहानी हो 1518 में गर्मी के दिनों में सैर स्ट्रोंग्स बक्स में एक महिला ने सडक पर भयानक तरीके से नाचना शु अंदर किसी आत्मा का वास हो गया है नाचने की ना तो कोई वजय थी और ना ही कोई खास मौका एक महिने का अंदर नाचने वाली महिलाओं की संख्या बढ़कर 400 तक पहुँच गई धार्मी पुरोहितों को इस्तिती पर नियंतरन लाने के लिए बुलाया गया साथी डॉक तबी सुदार आ पाएगा अगर वो रात दिन नाचेंगी इस घटना के पीछे के थियोरी दी गई हैं जहर एपिलेपसी सामोईक मानशिक बीमारी और कई वजय बताई जाती हैं कई तरीके आजमाए गए लेकिन इस एतिहासी घटना का आज तक संतोश जनक जवाब नहीं म पाया है नमबर दो पर आता है दा एस एस ओरांग मैडान जून 1947 में मलक्का के खाड़ी में वेपारिक मार्क से गुजर रहे जहाज को तब ही एक एस वा संदेश पहुंचता है जहाज के सभी कुरू सदस्यों की मौत हो गई है नजदी के जहाज सिगनल का सोर्स पहचानते पड़े थे कई लोगों की आखे अब तक खुली हुई थी और उनके चेहरे पर डर साप दिख रहा था जाज पर सवर कुटे की भी मौत हो गई थी बॉयलर रूम में सवों के नस्दीक जाने पर कुरू सदस्यों को बहुत ठंड लगने लगी जबकि तापमार 110 डिग्री फ स्पोर्ट होने से कुछ सेकिंड पहले ही वो किसी तरह अपने सीप पर वापिस पहुँच पाई कुछ लोगों ने इस दुरगटना के पीछे प्रकर्दी गैसों के बादल बनने का हवाला दिया वही अधिकतर लोग इसके पीछे सुपर नैचरल पाउर को जिम्यदा ठहरा नमबर तीन खिसकत हुए पत्तर जो कि डेथ वेली कैलिफोर्निया में मौजूद है डेथ वेली के नाम से कुख्यात इस जगए पर सैगड़ पत्तर मौजूद है इस सूखे मरुस्तल में अलग-अलग वजन के ये पत्तर बड़े रहसमें ढंग से मौजूद है कुछ पत् विट्टी बिना चेड़ दिखाई देती है कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि भोगलिक बदलाव ये तुफान के चलते पत्थर कुछ इस तरह से खिसक रहे हैं नमबर चान मेनोसोटा डेविल्स वाटरफॉल इस जरने को रहसमें माना जाता है इस जरने में दो धाराएं उपर से नीचे गिरती है एक धारा तो सामान्य धाराओ के तरह बहती है पर दूसरी रहसमें तरीके से एक छेद में गिरकर गायब हो जाती है ये गुत्ती आज तक नहीं सुलच पाई है है रानी की बात यह है कि डैविल्स केटल नाम के छेद में आधी नदी का पानी समा जाता है नमबर पांच इजिप्ट के मंदिर में छुपा कर जूते रखे गए हैं एस्ट्रोलोजिस्ट को 2004 में खुदाए के दौरान एक अजीब चीज मिली एक 2000 में उन्हें साथ जोडी जूते मिले यह जूते बहुत थी अच्छी अवस्था में थे दो जोडी जूते बच्चों के थे जबकि बाकिये के बड़ों के ऐसा माना जाता है कि 2000 साल पहले जान बूच कर यहां छुपाया गया था